अस्सलाम वालेकुम my lovely YouTube family. I hope आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है। And welcome back to my channel. तो आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है इवनिंग के टाइम से। मुझे और असद को कुछ काम था तो हम वो काम करने के लिए थोड़ा इवनिंग में निकल गए थे। उसके बाद मुझे मदीना स्टोर से थोड़ी ग्रोसरी की चीज़ें लेनी थी तो हम वो लेने के लिए आ गए थे। तो यहाँ मैं चीज़ें ले रही हूँ और असद वीडियो बना रहे थे। तो बस मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी, जैसे समोसे की पत्ती लेनी थी, स्प्रिंग रोल शीट्स लेनी थी। तो मुझे अर्जेंटली कुछ बनाना था, उसके लिए ले रही थी मैं। रमज़ान की तैयारी इंशाल्लाह मैं बाद में ही करूँगी। मैं इतना कुछ ना ख़ास बना के रखती नहीं हूँ फ्रीज़र में, बस जो बेसिक थोड़ा बहुत जैसे समोसे हो गए, रोल्स हो गया, थोड़े बहुत कटलेट हो गए, बट मैं ज़्यादा नहीं रखती, इसलिए मैं इतना नो मेजर तैयारी कुछ करती नहीं हूँ रमज़ान के लिए। बस ये छोटी मोटी चीज़ें ही, बाकी मैं रोज़ फ्रेश ही बनाती हूँ और रोज़ अलग अलग चीज़ें ही फिर मैं प्रेफर करती हूँ बनाना। आप लोग कैसी तैयारी करते हैं रमज़ान की, क्या बना के रखते हैं, कैसे प्रेफर करते हैं, कमेंट करके ज़रूर मुझसे शेयर करना। ये मदीना स्टोर मेरे घर के बहुत नज़दीक है, मेरे घर के मतलब बिल्डिंग के पीछे ही है। तो अगर कभी असद नहीं भी रहते और मुझे कुछ चीज़ें चाहिए रहती है तो मैं ख़ुद भी जाके ले लेती हूँ आराम से, इतने नज़दीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इजी हो जाता है और इवन फ़ोन करके भी अगर बोलो तो वो लोग घर पे भी डिलीवर कर देते हैं। तो यहाँ मैंने प्राइसेस मैं चेक करी थी बिकॉज़ उस पर लिखे नहीं थे। तो यहाँ पे ये स्कैनर्स होते हैं हर कॉर्नर पे, तो वहाँ से फिर मैंने प्राइस चेक करके उसको अपने कार्ट में डाल दी। और यहाँ हमने चिकन भी ले लिए थे जो समोसे रोल्स वगैरह बनानी थी उसके हिसाब से, तो फिर वो ले ली थी मैंने। और फिर मौसम इतना अच्छा था, इतनी ठंडी हवाएँ चल रही थी और बहुत मज़े का था। और ऐसा मौसम हो और मैं और असद यहाँ की चाय ना पिए तो ऐसे हो ही नहीं सकता है। आजकल हम लोग जब भी नीचे उतरते हैं इतना अच्छा क्लाइमेट रहता है, तो असद सबसे पहले चाय लेते हैं, हम लोग दोनों एक चाय में फिर पीते हैं, बहुत मज़े की लगती है। फिर चलते चलते हमको थोड़ी भूख लग गई तो हम लोग नाश्ते के लिए यहाँ पे करीब में ही चले गए थे। तो यहाँ हमने पानी पूरी वगैरह सब कुछ खाए और फिर डे एंड हो गया। ये नेक्स्ट डे की क्लिप है, मैं नेक्स्ट डे सब तैयारी कर रही थी जो मैं कल चीज़ें लेके आई थी, जैसे आपने भी देखे समोसा शीट्स वगैरह हर कुछ। तो फिर मैं वो सब बनाने के लिए लग गई थी। ये टाइम मैंने समोसे और नो शामी कबाब की रेसिपी को रिकॉर्ड नहीं की हूँ बिकॉज़ मुझे थोड़ी जल्दी थी, मुझे जल्दी से करना था और उसे बना के फिर मुझे फ्रीज़ भी करना था, इसलिए मैंने ख़ास कुछ रेसिपी रिकॉर्ड नहीं की हूँ। इंशाल्लाह जब मैं रमज़ान के वक्त पे मेरे लिए बनाऊँगी घर पर, तब मैं इंशाल्लाह आपसे शेयर करूँगी, क्योंकि मैं डिफरेंट डिफरेंट फिलिंग्स के भी समोसे बनाती हूँ। तो यहाँ जो मैं समोसे की फिलिंग बना रही थी ये मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखी है।
असद के मम्मी से, उन्होंने सिखाए थे और हम सबको ये बहुत पसंद आता है। तो फिर मैं वो वाले बना रही थी समोसे यहाँ पे। तो बहुत बहुत ही इजी है, इतना इतनी इजी फीलिंग है कि आपको इसमें कुछ कुक ही नहीं करना। बस चिकन को हमने अदरक लहसुन नमक और ब्लैक पेपर के साथ बॉईल करना है। उसके बाद इसमें हमें चॉप्ड कैप्सिकम, कैरेट्स और अगर आपको कॉर्न्स डालना है तो आप बॉयल कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं। अगर और भी दूसरे कोई वेजीज डालना है तो आप बॉईल करके उसे ऐड कर सकते हैं। बट जो कैरेट और कैप्सिकम हम ऐड करेंगे वो हमें रॉ ही ऐड करना है, ठीक है, वो कच्चा ही ऐड करना है हमें। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे कैप्सिकम को चॉप करके ले रही हूँ। पहले मैंने सोची मैं हाथ से चॉप करती हूँ, फिर मुझे याद आ रही चॉपर है अपने पास, वो यूज़ करते हैं। बट इतना आपने ध्यान रखना है कि अगर आप चॉपर में ऐसे चॉप कर रहे हैं कैप्सिकम को तो चिकन में ऐड करने से पहले आपने ना इसको, इसका पानी पूरा स्क्वीज़ करके निकालना है। कैप्सिकम को पूरा स्क्वीज़ करके पानी इसका पूरी तरीके से निकालना है, उसके बाद ही ऐड करना, वरना फिर समोसे अंदर से वाटरी हो जाएंगे और जब आप फ्राई करोगे तो वो बर्स्ट होने लगेंगे। अगर आप नॉर्मली चॉप कर रहे हैं तो फिर उसकी कोई नीड नहीं है, बट अगर ऐसे कर रहे हैं तो प्लीज़ ध्यान रखिए इस बात का। और देखिए मेरे कैप्सिकम भी चॉप करके हो गए, इसको मैं स्क्वीज़ करूँगी और उसके बाद ही चिकन में ऐड करूँगी। और फिर मैंने कैरेट भी चॉप करके ऐड कर दी थी। उसके बाद अब मैं इसमें सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से आपने ऐड करना है, ज़्यादा भी मत कीजिएगा बिकॉज़ चीज़ भी डालना है हमें और चीज़ में भी सॉल्ट रहता है। तो यह सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और मैं one teaspoon black pepper powder add कर रही हूँ। और ये छोटी छोटी बॉटल्स मैं उस दिन डे टू डे गई थी तो लेके आई। ये सब छोटी चीज़ें रखने, जैसे ब्लैक पेपर हो गया, you know sesame seeds वगैरह। तो ये मैंने बारह बॉटल लाई हूँ छोटे और बहुत सस्ते पे मिले मुझे, टेन दिरहम्स में मिल गए, या नाइन पॉइंट नाइन्टी नाइन थे तो उसमें, तो मैंने वो लेके भी आई उसको चीज़ें रखने छोटी छोटी सारी। ऐसे पैकेट्स में थे सब रखे हुए, तो फिर वो एकदम क्लस्टर लग रहा था। सो आई थॉट कि इसको थोड़ा क्लीन लुक देते हैं, तो मैं ये छोटे नो क्या बोलते हैं इसको, बॉटल्स <laughs> लेके आई हूँ। और यहाँ मैंने चीज़ भी ऐड की हूँ, मैंने मोज़रेला चीज़ ऐड की हूँ। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है घर में आप वो ऐड कर सकते हैं। तो लेकिन अच्छी क्वांटिटी में ऐड करना, चीज़ में बिल्कुल <laughs> कंजूसी नहीं करना, बिकॉज़ ये चीज़ी समोसे है तो इसमें जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट होके स्ट्रेच नहीं होगी तो मज़ा नहीं आएगा। मोज़रेला चीज़ है तो वो स्ट्रेच होगी, बाकी चीज़ अच्छे से मेल्ट होगी तो चीज़ का बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। फिर जब ये समोसे फ्राई करके आप गरम गरम खाओगे तो बहुत यमी लगता है। यहाँ मैंने ऑलमोस्ट पूरा पैकेट ही ऐड कर दी हूँ। तो चीज़ में बिल्कुल कंजूसी नहीं करना, भर भर के चीज़, ओवर भी नहीं बट अच्छी क्वांटिटी में ऐड करना, तो खाने में भी अच्छा लगेगा फिर।
तो यह हमारी चीज़ भी मज़े की ऐड हो गई है। आपको चाहिए तो चिली फ्लेक्स भी आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैं फिर समोसे बनाने बैठ गई थी और इतनी मुझे हँसी आ रही थी because बहुत साल हो गए मैंने समोसे को एक्चुअली बनाई नहीं मतलब मैंने फिलिंग्स बनाई हूँ और फिर मेरे मम्मी ना फ़ोल्ड करते थे समोसे because वो बहुत फास्ट करते थे और मैं, मेरी इतनी ख़ास स्पीड नहीं थी बट एकदम भी स्लो नहीं बोलेंगे बट ठीक है मीडियम सी थी। तो हमेशा मम्मी फ़ोल्ड करते थे समोसे। तो मुझे इतनी हँसी आ रही थी because मैं एक्चुअली भूल गई थी, अरे फ़ोल्ड तो भी कैसे करना है इसको। बट मैं तीन चार बनाई, फिर उसके बाद स्पीड अच्छी हो गई तो फिर फटाफट से बना ली मैंने। और इसको स्टिक करने के लिए यहाँ जो रेगुलर पेस्ट हम बनाते हैं मैदा और पानी मिक्स करके वही था। और यहाँ समोसा मेरा बन गया, ये पहला समोसा था, सही नहीं बना, बट होते होते फिर सारे समोसे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से बन गए। मैंने जो पैकेट लाई थी स्वीट्स के समोसे शीट्स का, उसमें फिफ्टी शीट्स थे तो यहाँ मेरे फोर्टी फाइव समोसे बन गए थे आधा किलो बोनलेस चिकन के लिए। Four fifty to five hundred grams की चिकन थी बोनलेस तो उसके लिए। और यहाँ मेरा नून से पार्सल भी आ गया था, ये नेक्स्ट व्लॉग में आप देखेंगे कि मैंने क्या ऑर्डर की हूँ। और यहाँ डिनर की तैयारी स्टार्ट हो गई थी मेरी, मैं बना रही थी शादियों वाला Red Chicken. तो चिकन विद बोन ले ली हूँ मैंने और one and half tablespoon red chilli powder हम ऐड करेंगे, two to four tablespoon oil हमने ऐड करना है और one four teaspoon black pepper powder हमने ऐड करना है। जिस डिश में आपने कुक करना है उसी में आपने एक साथ सारी चीज़ें डालनी है। अभी इस मोमेंट पे गैस ऑफ है, ऑन नहीं है, पहले हम सारी चीज़ें डालेंगे उसके बाद ऑन करेंगे। इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली हूँ और वन फोर टी स्पून हम गरम मसाला की पाउडर डालेंगे। अखे गरम मसाले वगैरह कुछ नहीं डालना है। ये रेसिपी जैसे मैंने बताई वैसे आप फॉलो करना तो बहुत बहुत अच्छी बनती है। यहाँ मैं थोड़ा सा रेड फूड कलर भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपने नहीं करना आप तो नहीं कर सकते, आपकी मर्ज़ी है, बट करेंगे तो ग्रेवी अच्छी लगेगी एकदम, जैसे शादियों में रेड ग्रेवी रहती है बिल्कुल वैसे ही इसका टेस्ट आता है। यहाँ मैंने one tablespoon white vinegar add की हूँ और one tablespoon green chilli sauce. Green chilli sauce आप अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं, कितना तीखा आपकी फैमिली खा पाती है उस हिसाब से। और फिर three to four tablespoon हम डालेंगे इसमें soya sauce, dark soya sauce और वन टीस्पून शेज़वान चटनी। अगर शेज़वान चटनी नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर है तो आप बिल्कुल ऐड करना, टेस्ट में एकदम चार चाँद लग जाती है। और यहाँ मैंने दो टमेटोज़ ली थी स्मॉल साइज़ की, उसकी प्यूरी बना के मैंने ऐड की थी और मैंने रियलाइज़ ही नहीं की कि वो टमेटो का ये छोटा पार्ट you know grind हुआ ही नहीं, तो उसको मैं फिर से निकाल रही हूँ और फिर से ग्राइंड करूँगी। और फिर से मैं बता रही हूँ आपको कि इस मोमेंट पे गैस ऑफ है, ऑन नहीं है, ठीक है। अभी यहाँ मैंने हाफ़ कप दही ली हूँ। दही को आपने बहुत अच्छे से फेंटना है, अच्छे से उसे विस्क करना है, उसके बाद ही ऐड करना है। हमेशा याद रखिए दही को प्लीज़ ऐसे ही डायरेक्ट ऐड नहीं करना, वरना वो बहुत कर्डल हो जाता है। अब मैंने गैस को ऑन की हूँ और मीडियम फ्लेम पे रखी हूँ और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी।
ये रेसिपी बहुत ही मज़े की बनती है, बहुत टेस्टी। नान, रोटी, कुलचा उसके साथ बहुत मज़े की लगती है। इवन आप राइस के साथ, स्टीम राइस के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत यमी बनती है। शादियों में हम खाते हैं ना रेड रेड ग्रेवी जो रहती है, बिल्कुल सेम वैसे ही टेस्ट रहता है। अब मैंने इसमें काजू का पेस्ट ऐड की हूँ। मैंने 10 से 12 काजू ली थी। कोई उसको भिगाने वगैरह की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली उसको पानी के साथ ग्राइंड करके उसको ऐड कर सकते हैं। तो डायरेक्टली मैंने उसको ऐड की और थोड़ा सा उसमें पानी मिक्स करके जो भी बचा कुचा उसमें मटेरियल था वो भी ऐड की। कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल हमें। और फिर चिकन को बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है और इसे 10 से 12 मिनट के लिए चिकन ऑलमोस्ट हमारी डन हो जाए, you know eighty ninety percent तक की हमारी हो जाए, तब तक हमें इसे मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करना है। यहाँ पे 10-12 मिनट हो गए थे और चिकन माशाल्लाह हमारी ऑलमोस्ट होने आई थी और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। बहुत मज़े का ये सालन बनता है और आपको बहुत पसंद आएगा। इवन अगर दावत है आपके घर में तो भी आप आँख बंद करके मेरी रेसिपी ट्राई करना, कभी फेल नहीं होगी इंशाल्लाह, और बहुत अच्छी और सबको वाकई बहुत पसंद आएगी। और यहाँ <laughs> थोड़ा बहुत नीचे गिर गया था तो वो मैं क्लीन करी थी, वरना वो स्टेन्स रह जाते हैं फिर। तो यहाँ मैंने एक कप पानी ऐड की हूँ, थोड़ा थोड़ा ऐड की हूँ मैंने, एक साथ नहीं ऐड की हूँ, थोड़ा ऐड की हूँ, फिर मिक्स की हूँ ग्रेवी को एंड then फिर अगेन ऐड की हूँ। तो वैसे हमें ऐड करना है। उसके बाद अब मैं इसमें डालूँगी फ़्रेश क्रीम। अगर आपके पास फ़्रेश क्रीम है या घर की मलाई है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने four to five tablespoons fresh cream add की हूँ। मेरे पास थिक क्रीम थी, आ, आपके पास वो अमूल की भी फ़्रेश क्रीम आती है, वो भी आप ऐड कर सकते हो, या कोई भी कुकिंग क्रीम आप ऐड कर सकते हैं। ठीक है, वो ऐड कर दी हूँ मैंने। और उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे हम उसे। और फ्लेम अभी भी मेरी मीडियम ही है, ठीक है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना, फिर हैंडल नहीं होती है ग्रेवी, तो आपसे फिर आप परेशान हो जाओगे कि रेसिपी सही नहीं बन रही है। मीडियम फ्लेम ही रखना है। यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून कसूरी मेथी ली हूँ, उसको हाथ से मैंने क्रश की हूँ और फिर ऐड की हूँ। ये भी बिल्कुल मिस मत करना बिकॉज़ इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है ग्रेवी को और टेस्ट भी काफ़ी एनहांस हो जाता है। तो इसके, इसको अभी हम हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और लिड लगा के इसको मैंने सिक्स टू सेवन मिनट्स और रख दी हूँ जब तक चिकन मेरी फुल्ली डन ना हो जाए। यहाँ सेवन मिनट्स हो गए थे, चिकन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी पूरी तरीके से डन हो गई थी, ग्रेवी भी अल्हम्दुलिल्लाह ऑल गुड। यहाँ मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दी हूँ और यहाँ मैंने कोयला गरम करने रखी थी। ये ऑप्शनल है, अगर आपको करना है आप करिए, नहीं करना है तो भी चलेगा। बिना स्मोक के भी ग्रेवी का फ्लेवर बहुत अमेजिंग आता है, तो कोई ऐसा ये नहीं कि कोयला देना ज़रूरी ही है, तो लेकिन मैं दे रही हूँ बिकॉज़ असद को थोड़ा सा फैंसी अच्छा लगता है। तो ये हो गया था हमारा आज का डिनर और वाकई ही ग्रेवी बहुत मज़े की बनेगी। आप ट्राई करना, मुझे कमेंट करके बताना कि कैसी बनी। दुआओं में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.